कप्तान गंज में खूनी संघर्ष, भाई बहन समेथ तीन घायल, पुलिस ने पाँच व्यक्तियों को हिरासत में लिया आजमगर, जिली के कप्तान गंज थाना क्षेत्र के कुश्महरा गाव में चार दिन पूर्व भूमी विवाद को लेकर पट्टीदारों में हुए खूनी सरघर्ष में भाई बहन समेथ तीन लोग घायल हो गए, जिसमें भाई बहन की हालत गंभीर होने पर जिला अस्पताल म लिए भरती कराया गया है, इस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है, कप्तान गंज थाना क्षेत्र के कुश्महरा गाव के रहने वाले निवासी संत्राम पांडेय का अपने पट्टीदार सुग्रीव पांडेय से जमीन का विवाद था, संत्राम पांडेय ने आरोप लगाया कि एक नवंबर को रात करीब आट बजे उनके पुत्रभ्यान पांडेय से उनके पट्टीदार सुग्रीव से कहा सुनी हो गई, इसी बात को लेकर सुग्रीव पांडेय, हनुमान, पांडेय, अनिल पांडेय औ राम भुवन उनके घर में घुसकर गाली गलोज करते हुए उनको वा उनके भतीजे अवद बिहारी पांडेय वा भतीजी मनीशा पांडेय को बुरी तरह से मारपीट कर घायल कर दिया, इसी दोरान सुग्रीव पांडेय ने अपनी लाइसेंसी बंदूक लेकर मौके पर आ इस मामले में पीरित की तहरीर पर पुलिस ने पांच आरोपियों सुग्रीव, अंगद, हनुमान, अनिलवा राम्भोव के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, वही एसपी ग्रामीन चिराग जैन ने बताया कि भूमी विवाद को लेकर कुश्महरा गाव में भूमी मारपीट की सुचना मिलने पर थानाध्यक्ष ततकाल मौके पर पहुंचे, मौके पर मारपीट में एक महिला समेत दो लोग घायल थे उनको जिला अस्पताल में भरती कराया गया, पीरित के द्वारा दी गई तहरीर पर पांच लोगों के खिलाफ नामजद मुकदमा उनको हिरासत में लेकर पुछताच की जा रही है, आगे जो भी तथ्य प्रकाश में आएगी उसके आधार पर कारवाई की जाएगी दिनांक एक नवमार दोजाच को थाना कप्तान गंज के गाउं कुछ महराम है, जमीनी विवाद के सम्मन्द में मारपीट की सुचन अपराप्त हुई थी, इस पर तकाल थाना प्रवारी अपनी पुलिस वल के साथ थाने मौके पर मौके पर मौजूद गए, वहाँ पर मार पीट में दो व्यक्ति घायल थे, जिसमें एक महिला भी थी, उनको ततकाल जिलास पताल में वर्ती कराया गया, उनका वाँ पर इलाज करवाए गया, और इसके अत्रिक्त, उनकी द्वारा जो तैरीड दी गए, उस पर मुकदमा दर्ज किया गया है, उन लोगों को भी हिरा आएंगे, उनके अधर पर करवाई की जाएंगे, इसमें पांच लोगों को लेरासर में लेकर पूस्ताज की जा रही है, और जो भी साक्ष मिलेंगे आगे, उसके अधर पर करवाई करेंगे,